नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज हमारा चर्चा के विषय है कि लोग अक्सर जानना चाहते हैं कि हथेली की वो कौन सी रेखाएँ हैं जो काफ़ी सुखी जीवन व्यतीत करते हैं। ऐसे तो कई अंक में हमने इसका चर्चा किया है, आज फिर हम एक नई दृष्टि से, नए तरीके से। तो हथेली में कुछ रेखाएँ ऐसी होती है और कुछ योग ऐसे बनते हैं। सामुद्रिक शास्त्र में इसकी अच्छी तरह से पूर्णतः चर्चा की गई है। अपने यहाँ के जो प्राचीन ग्रंथ हैं कि कुछ योग ऐसे हाथ में बनते हैं, जैसे एक योग का नाम दिया गया है सामुद्रिक शास्त्र में दिव्य योग। ऐसे योग में जन्म लेने वाला व्यक्ति जो काफ़ी आनंद पूर्वक जीवन को व्यतीत करता है, वह धन तो परिश्रम पूर्वक इकट्ठा करता है, लेकिन धन बहुत ही ज़्यादा इकट्ठा कर लेता है। आइए जानते हैं कि ऐसी कौन सी चिन्ह होते हैं हथेली में जो कि दिव्य योग का निर्माण करते हैं। सबसे पहले हम गुरु पर्वत पे ध्यान देंगे। ये तर्जनी उंगली के नीचे ये हमारा गुरु पर्वत का क्षेत्र होता है, ये हमारा शुक्र पर्वत। गुरु और शुक्र में एक रिलेशन बनता है। गुरु और शुक्र में गुरु पर्वत से होती हुई एक रेखा इस प्रकार से, गुरु पर्वत से निकलती हुई एक रेखा जब इस प्रकार से शुक्र के क्षेत्र में प्रवेश कर जाए इस प्रकार से, और शुक्र के क्षेत्र से कोई रेखा जो है गुरु के क्षेत्र में प्रवेश कर जाए, दोनों बातों पर ध्यान दें। एक रेखा इधर से निकलते हुए शुक्र में प्रवेश कर जाए, शुक्र से कोई रेखा गुरु में प्रवेश कर जाए, तो रेखाएँ कहाँ से निकल रही है, कहाँ जा रही है, इस पर हमने पुराने में चर्चा किया है कि रेखाएँ जहाँ से निकलती है वहाँ पर मोटी होती है, जहाँ को जाती है वो धीरे धीरे पतली होती चली जाती है। इससे पता चलता है कि कौन रेखा कहाँ से निकली है और कहाँ जा रही है। तो इस प्रकार का जब कॉम्बिनेशन बनता है कि एक एक रेखा यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ बनता है, तो ये काफ़ी जो है अच्छा माना जाता है, शुभ माना जाता है। इसे ही दिव्य योग कहते हैं। इसके साथ अन्य चीज़ों को भी देखा जाता है, जैसे कि सूर्य, सूर्य को भी देखना है और बुध, माने सूर्य और बुध रेखा। सूर्य रेखा छोटी हो तो भी ठीक है, बुध रेखा छोटी हो तो भी ठीक है, ये दोनों रेखा। अगर इस प्रकार की रेखाएँ किसी जातक की हथेली में बनती है तो जिसे दिव्य योग का नाम दिया जाता है, इनका समाज में काफ़ी मान प्रतिष्ठा रहता है। क्योंकि गुरु जो है गुरु पद प्रतिष्ठा का कारक होता है, मान प्रतिष्ठा दिलाता है। और शुक्र जो है सुख सुविधा, रहन सहन, खान पान जैसे अच्छा रहना, गाड़ी वाहन, बंगले, उच्च जीवन शैली को दिखलाता है शुक्र। शुक्र सुख सुविधा को दिखलाता है, गुरु मान प्रतिष्ठा को दिखलाता है। तो ये दोनों दोनों में जब आपस में एक रिलेशन बनते हैं तो ऐसे जातक के दिव्य योग होता है। ऐसे जातक बहुत ही धन को इकट्ठा करता है और बहुत ही सुखपूर्वक रहता है, समाज में अच्छा मान सम्मान मिलता है, आर्थिक दृष्टि से पूर्णतः संपन्न ऐसे जातक को कहा जा सकता है। लोग कहते हैं ना, लोग सोचते हैं कि मैं आर्थिक दृष्टि से संपन्न हो जाता, आर्थिक दृष्टि से संपन्न कौन है?
वैसा जातक संपन्न है आर्थिक दृष्टि से, उसको जब इच्छा हो, जो इच्छा हो, वो चाहे उसे खरीद सकता है मूल्य चुकाकर। उसकी इच्छा हो गई नए वाहन की, वो मूल्य चुका के तुरंत खरीद लिया, नए घर की तुरंत मूल्य चुकाया, सब कुछ आ गया। तो इसे ही आर्थिक रूप से संपन्न जातक कहते हैं, इसे ही आर्थिक रूप से सुखी जातक कहलाते हैं। ऐसे तो सामुद्रिक शास्त्रों के विद्वानों ने अन्य योग को भी दिव्य योग का नाम दिया है, उसकी चर्चा हम अन्य अंक में करेंगे। आज जिस दिव्य योग की हमने चर्चा की उसमें से यही था। तो मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद, नमस्कार। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।